पाकिस्तान कोई जंग नहीं जीता है, जंग में हमेशा हारा है और क्रिकेट में भी पहली बार ही जीता है। जब तक आप सुधरोगे नहीं, हम रुकेंगे नहीं। देशद्रोहियों के ऊपर पैसा खर्चना बंद कर देना चाहिए। तीन बच्चे यूपी में पाकिस्तान के नारे लगाते हैं, आज़ादी के नारे लगाते हैं, देश के विरुद्ध नारे लगाते हैं। उनको जब वहाँ पर अरेस्ट किया जाता है तो इनको बहुत जल्दी पेट में दर्द शुरू हो जाती है। हमें भारत के लोगों की ज़रूरत है, जो भारत के लोग हमेशा भारतीयों के साथ खड़े हैं, देशद्रोहियों के साथ नहीं। जिन्होंने पाकिस्तान के नारे लगाए, इनकी दस पुश्तों को सरकारी नौकरी नहीं मिलनी चाहिए। तो दो दिन पहले पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का मैच हुआ, तब भी पाकिस्तान जीता, फिर क्यों पटाखे नहीं चलाए, फिर क्यों नारे नहीं लगाए? डेलीबरेटली भारत के खिलाफ नारे लगाए गए। रास्ते तो खुले हैं, लेकिन पाकिस्तान जाएंगे तो वहाँ पता क्या होगा, बॉर्डर के ऊपर इमरान खान नियाजी खड़ा होगा छित्तर लेके। छित्तर जिनको नहीं समझ आता उनको मैं बता दूं, चप्पल, चप्पल, जुत्ती, शूज़, इनको छित्तर कहते हैं। छित्तर लेके खड़ा होगा, छित्तर मारेगा इनको, फिर ये वापस आएंगे छित्तर खा के।
भारत पाकिस्तान का क्रिकेट मैच क्या हुआ, पाकिस्तान को ऐसा लगने लगा कि उसने भारत पर पता नहीं कौन सी जीत हासिल कर ली हो। और कुछ मुट्ठी भर लोग, चंद लोग, जिनका एक ही काम है देश में नफरत फैलाना, देश में हिंसा फैलाना और पाकिस्तान की तरफदारी करना। खाना हिंदुस्तान में, लेकिन बात पाकिस्तान की करना। और मैच होने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद के नारेबाजी हुई, पाकिस्तान के समर्थन में लोग उतरे और उसका परिणाम क्या हुआ वो आपने और हम सब ने देखा। अनन्या जम्वाल, जब उस भारत की बेटी ने देशभक्ति दिखाई और ऐसे लोगों को एक्सपोज किया जो देश के लिए इस तरह की नफरत फैलाने वाली भावना रखते हैं, तो कुछ मुट्ठी भर समुदाय के लोगों को पेट में दर्द होना शुरू हो गई। मेरे साथ इस समय Dogra Journalist Ashish Kohli जी मौजूद हैं, इन्हीं सब पे बातचीत करने के लिए, क्योंकि अपनी बात हमेशा से ही बहुत ठोस तरीके से रखना जानते हैं और एक कड़ा मैसेज हमेशा से ही उन मुट्ठी भर लोगों को देते हैं जो लोग देश में नफरत फैलाने का काम करते हैं। आशीष जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद, राम राम, आपके सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम।
आशीष जी, किस तरह से देखते हैं, क्योंकि आप भी हमेशा एक कड़ा मैसेज देने की कोशिश करते हैं उन मुट्ठी भर लोगों को कि बाज आ जाइए, लेकिन बाज नहीं आ रहे।
देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि भारत पाकिस्तान का जो क्रिकेट मैच हुआ है, ये मैं सबको स्पष्ट कर दूं, पाकिस्तान कोई जंग नहीं जीता है, जंग में हमेशा हारा है और क्रिकेट में भी पहली बार ही जीता है। खाली बच्चों का खतरा नहीं है। अगर आज ऐसे देशद्रोहियों को नहीं रोका गया तो कल स्किम्स में हमारे फौजी भाइयों का इलाज होगा कि जम्मू कश्मीर पुलिस की हिट लिस्ट में है देशद्रोही, इंडियन आर्मी की हिट लिस्ट पे है देशद्रोही, एलजी सरकार की हिट लिस्ट पे है देशद्रोही। और हमेशा से हारता रहा है। इसके बाद कुछ ऐसे चंद लोग, जो आपने अच्छा शब्द यूज़ किया, चंद मुट्ठी भर लोग, वो जो देशद्रोही एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे, वो इस क्रिकेट मैच के बाद और सामने आए। हमें पता चला कि स्किम्स जैसे हॉस्पिटल के अंदर भी देशद्रोही एक्टिविटीज़ चल रही हैं। हमें पता चला कि जीएमसी के श्रीनगर के बॉयज़ हॉस्टल और गर्ल्स हॉस्टल के बीच में भी ऐसी एक्टिविटीज़ चल रही हैं। हमें पता चला कि राजौरी की एक ओटी टेक्नीशियन, एक महिला, वो भी देशद्रोही एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है। हमें ये भी पता चला कि जानीपुर में भी कुछ कंप्लेंट्स दर्ज हुई हैं पुलिस स्टेशन में, जहां पर देशद्रोही एक्टिविटीज़ जम्मू में भी कुछ लोगों ने की। तो ये जो देशद्रोहियों का चेहरा है, वो सामने आया है। इसमें सबसे बड़ा रोल है हमारे जम्मू की बेटी अनन्या जम्वाल जी का, जिनका मैं कल भी स्टेटस पढ़ रहा था। उन्होंने ये लिखा था बड़ा साफ स्पष्ट शब्दों में, जब तक आप सुधरोगे नहीं, हम रुकेंगे नहीं। बड़े अच्छे शब्द हैं ये। सुधरना तो पड़ेगा देशद्रोहियों को। इसीलिए हमारी एलजी सरकार ने यूएपीए जैसा एक्ट उन पे लगाया है। मैं तो ये भी कहूँगा कि एलजी गवर्नमेंट इनकी आने वाली 10 पुश्तों को सरकारी नौकरी ना दे और इनके कागज़ों पे लिखा हो देशद्रोही, और इसके साथ साथ अगर इनके परिवार में किसी के पास सरकारी नौकरी है तो वो नौकरी ले ली जाए। और आज तक उनको जितनी तनख्वाह दी गई है, वो तनख्वाह लेकर डेली वेजरों की परमानेंट पॉलिसी में लगाया जाए, एसपीओज़ को परमानेंट करने में वो पैसे को उपयोग किया जाए। देशद्रोहियों के ऊपर पैसा खर्चना बंद कर देना चाहिए। दूसरी बात, हमारी बेटी अनन्या जम्वाल को जब थ्रेट थ्रेट किया गया, धमकियां दी गई, हरास किया गया सोशल मीडिया पर, उसकी तस्वीर वायरल की गई स्किम्स के बच्चों द्वारा, जीएमसी के बच्चों द्वारा श्रीनगर के, तो अब उमर अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती, सजाद लोन, गुलाम नबी आज़ाद या बाकी जितने भी कश्मीर सेंट्रिक नेता हैं, वो क्यों चुप हैं? तीन बच्चे यूपी में पाकिस्तान के नारे लगाते हैं, आज़ादी के नारे लगाते हैं, देश के विरुद्ध नारे लगाते हैं। उनको जब वहाँ पर अरेस्ट किया जाता है तो इनको बहुत जल्दी पेट में दर्द शुरू हो जाती है। किसी भी कश्मीरी बच्चे का एक नाखून थोड़ा सा ज़्यादा कट जाए तो इनको पेट में दर्द शुरू हो जाती है। तो क्या हमारे जम्मू की बेटी इनके लिए कोई मायने नहीं रखती? क्या ये चीफ मिनिस्टर सिर्फ कश्मीर के हैं? ये जम्मू के चीफ मिनिस्टर नहीं है? मैं जम्मू की जनता को भी कहूँगा, ऐसे लोगों से बच के रहें जो हमारे जम्मू के, जब जम्मू के ऊपर बात आती है तो जम्मू का बिल्कुल साथ नहीं देते। आज अनन्या जम्वाल का साथ पूरा भारत दे रहा है, लेकिन कश्मीर के नेताओं के मुंह से एक शब्द तक नहीं निकला। महबूबा मुफ्ती शाहरुख खान के ड्रगिस्ट बेटे आर्यन खान के लिए ट्वीट कर सकती है, लेकिन महबूबा मुफ्ती अनन्या जम्वाल के लिए ट्वीट नहीं कर सकती।
उमर अब्दुल्ला छोटी छोटी बातों के लिए जन्मदिन की मुबारकें अपने एनसी के वर्कर्स को दे सकते हैं, अनन्या जमवाल के लिए एक शब्द नहीं लिख सकते? क्यों नहीं लिख सकते? देशद्रोहियों के लिए आपके पास टाइम है, देशभक्तों के लिए टाइम नहीं है। लेकिन हमें ऐसे लोगों की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, हमें भारत के लोगों की ज़रूरत है, जो भारत के लोग हमेशा भारतीयों के साथ खड़े हैं, देशद्रोहियों के साथ नहीं। एक बार फिर से, जो ये देशद्रोही हैं, जिन्होंने पाकिस्तान के नारे लगाए, इनकी 10 पुश्तों को सरकारी नौकरी नहीं मिलनी चाहिए, और अगर इनके पास सरकारी नौकरी है तो वो भी इनसे छीन लेनी चाहिए।
कुछ लोग फ्रीडम ऑफ स्पीच का इस समय दिलासा दे रहे हैं और कह रहे हैं कि इंडिया तो डेमोक्रेटिक कंट्री है, यहाँ पर सबको डेमोक्रेसी है, लेकिन क्या इन चीज़ों के लिए डेमोक्रेसी का दिलासा ये लोग देंगे?
फ्रीडम ऑफ स्पीच, जो ये लोग फ्रीडम ऑफ स्पीच का एक ढकोसला लेके आ रहे हैं ना, तो 2 दिन पहले पाकिस्तान और अफगानिस्तान का मैच हुआ, तब भी पाकिस्तान जीता, फिर क्यों पटाखे नहीं चलाए, फिर क्यों नारे नहीं लगाए? डेलीबरेटली भारत के खिलाफ नारे लगाए गए, डेलीबरेटली पाकिस्तान के नारे लगे, डेलीबरेटली आज़ादी के नारे लगे। यहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं आती है, ये देशद्रोह है, इसे देशद्रोह कहते हैं। और डेलीबरेटली हमारे जो भारत के अलग-अलग शहरों से बच्चे, राज्यों से बच्चे जो स्किम्स श्रीनगर हॉस्पिटल में पढ़ रहे हैं, उनके सामने नारे लगाए गए, उनको जानबूझ के उनके सामने ये नारे लगाए गए और जानबूझ के उनके आगे जो है डेलिबरेटली ये काम किया गया। ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं होती, इसे देशद्रोह कहते हैं। ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है। ये कुछ so called liberals, intellectuals gang और जो इस तरह का परेशान जीवी गैंग है, वो आ जाते हैं जब देश प्रेम की बात आती है और देशद्रोहियों के ऊपर जब गाज गिरती है तो ये फ्रीडम ऑफ स्पीच लेके आ जाते हैं। फ्रीडम ऑफ स्पीच आपको क्या कहती है? भारत तेरे टुकड़े होंगे, आप ये बोलोगे? फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या कहती है? भारत के खिलाफ आप नारेबाजी करोगे? फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या कहती है? जम्मू कश्मीर का आप बदनाम करोगे? फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या कहती है? आप सरकारी नौकरी करेंगे और देश के खिलाफ बोलेंगे? फ्रीडम ऑफ स्पीच ये कहती है कि आप स्कीम्स में सरकारी खाते पर मुफ्त में स्कॉलरशिप पे पढ़ाई करोगे और पाकिस्तान के नारेबाजी करोगे और भारत के खिलाफ नारेबाजी करोगे? ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, इसे देशद्रोह कहते हैं।
आशीष जी, कितना खतरा है उन बच्चों के लिए जो खास तौर पर जम्मू से कश्मीर पढ़ने जाते हैं या फिर बाहर के बच्चे आते हैं, उन मुट्ठी भर लोगों से?
Ankush जी, खाली बच्चों का खतरा नहीं है। अगर आज ऐसे देशद्रोहियों को नहीं रोका गया तो कल स्किम्स में हमारे फौजी भाइयों का इलाज होगा, देशभक्तों का इलाज होगा। तो आप कैसे इन पे विश्वास कर सकते हैं जिनमें आज पढ़ाई की उम्र में ही देशद्रोह का एलिमेंट है? इनको आज ही रोकना पड़ेगा। बच्चों, जो छोटा बच्चा होता है ना, छोटा बच्चा जब शरारत करता है तो उसको माँ समझाती है, माँ बाप समझाते हैं। जब नहीं समझता और बदतमीजी करता है, गलत हरकतें करता है, तो उसको मारना भी पड़ता है, चांटा भी लगाना पड़ता है, ताकि वो बच्चा सुधर जाए। अगर ऐसे देशद्रोहियों को अभी नहीं सुधारा गया तो ये आगे आने वाले टाइम पे पता नहीं क्या क्या करेंगे।
समझ रहे हैं आप बात?
बिल्कुल।
अगर इनको आज नहीं रोका गया तो ये आने वाले टाइम में इनके दिमाग में वो जहर भर भर के भर भर कर ऐसा नासूर बन जाएगा कि फिर ऑलरेडी हम लोग ऐसे सेपरेटिस्टों के साथ डील कर रहे हैं, ऐसे देशद्रोहियों के साथ डील कर रहे हैं, तो हम आने वाले टाइम में ऐसी और लोग नहीं देना चाहते। इसीलिए आज ही लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब को इनके ऊपर जो यूएपीए एक्ट लगाया है, बहुत अच्छा किया है। बस इनके ऊपर ये एक्ट लगाकर ये देखा जाए, जब तक ये ठीक नहीं होते इनके ऊपर ये एक्ट लगा रहना चाहिए और इनको जो लोग शील्ड कर रहे हैं ना, उनके ऊपर भी पीएसए लगना चाहिए।
एक आखिरी सवाल मेरा आपसे रहेगा, जिस तरह से 370 टूटे हुए दो साल से ज़्यादा का समय हो चुका है, गृह मंत्री अमित शाह कश्मीर के मंच से ये कहकर गए हैं कि कश्मीरियत और कश्मीरी युवाओं को साथ लेकर चलना है, लेकिन जब इस तरह की निष्ठा और भावना रहेगी भारत के प्रति तो कितना और मुश्किल होगा कि कश्मीरियत और कश्मीरी युवाओं को साथ लेकर आगे बढ़ा जाए भारत के निर्माण के लिए।
देखिए, साथ लेकर तो हमें चलना ही है, ठीक है, और साथ लेकर हमारी सरकार भी चल रही है। हर किस्म के फ़ायदे, हर किस्म की स्कीम्स का फ़ायदा जम्मू को भी मिल रहा है, अब कश्मीर को भी मिल रहा है। जहाँ कश्मीर को पहले मिलता था, अब जम्मू को भी मिलना शुरू हुआ है। इन सब चीज़ों को देखते हुए अगर किसी के अंदर ऐसा एलिमेंट आज भी है तो उन चीज़ों को सुधारना पड़ेगा। उन चीज़ों को सुधारने के लिए हमारी भारत सरकार हर कदम उठा रही है। 370 को तोड़ना एक सबसे बड़ा कदम इसीलिए था क्योंकि इस तरह के एलिमेंट्स यहाँ पर पनपते जा रहे थे। जो लोग आज भी ये पूछते हैं 370 से आपको क्या मिला, तो उन लोगों को ये समझना चाहिए कि आज 370 ख़त्म होने के बाद जब थोड़ी सी सख्ती की गई, उस सारी चीज़ों को देखा गया तो एक भी किलिंग कश्मीर में नहीं हुई। जबकि एक छोटा मोटा आतंकवादी भी मर जाता था तो उस आतंकवादी के मरने के बाद भी छः सात लोग ऐसे ही मर जाते थे। तो उस चीज़ों को देखते हुए आज कंट्रोल बड़ा किया है हमारी भारत सरकार ने और हमारी इंडियन आर्मी ने, जम्मू कश्मीर पुलिस ने। और मैं तो इसमें एक चीज़ और ऐड करूँगा, जब भी कभी ऐसे ही हर ऐसी कोई वारदात होती है तो हमारे नेशनल टीवी वाले हेडलाइन चलाते हैं कि भाई देशद्रोहियों की हिट लिस्ट पर है अनन्या जम्वाल। आपने देखी होगी ये हेडलाइन भी, देशद्रोहियों की हिट लिस्ट पे हैं देशभक्त। मैं उनको ये कहूँगा, इस तरह की हेडलाइनें लिखकर आप टीआरपी लेने से अच्छा है आप हेडलाइन ये बनाएं कि जम्मू कश्मीर पुलिस की हिट लिस्ट में है देशद्रोही, इंडियन आर्मी की हिट लिस्ट पे है देशद्रोही, एलजी सरकार की हिट लिस्ट पे है देशद्रोही। हेडलाइन ये है क्योंकि अब देशद्रोहियों का यहाँ से दाना पानी खत्म हो चुका है। और जिस तरह से अनन्या जम्वाल जी ने लिखा था, मैं उसी बात को दोहराऊंगा, जब तक ये नहीं सुधरेंगे हम नहीं रुकेंगे। और इनको सुधारना है, इनको सुधारना है। मैं इसमें जीएमसी राजौरी के जो प्रिंसिपल सर हैं उनको मुबारकबाद दूंगा, बृज मोहन जी, जिन्होंने एक बड़ा फैसला लिया और शुरुआत की राजौरी से, क्योंकि अब इनको सरकारी दामाद नहीं बनाना है। 370 के चलते ये सरकारी दामाद थे, अब ये सरकारी दामाद नहीं है। सरकार में नौकरी करनी है, सरकार का ही गुणगान करना पड़ेगा। भारत में रहना है, भारत का ही गुणगान करना पड़ेगा। ये बिल्कुल स्पष्ट है और मैं बिल्कुल कड़े शब्दों में इसका इस्तेमाल करता हूँ। भारत में रहना है तो भारत का ही गुणगान करना है।
बहुत बहुत शुक्रिया आशीष जी।
धन्यवाद आपका और सभी का धन्यवाद। Channel 1 की जितने भी ऑडियंस है, सभी पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस तरह की वीडियोस हम आप तक लेकर आते रहेंगे। हर हफ्ते में एक इस तरह का सेशन रहेगा। अगर आप भी चाहते हैं कोई ऐसा टॉपिक जो आप चाहते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से हम सामने लाएं, उस पर बात करें, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो भारत में रहना है तो भारत की ही बात करनी होगी और भारत के लिए इस तरह की भावना अगर आप रखेंगे तो पाकिस्तान के रास्ते खुले हुए हैं, आप पाकिस्तान जा सकते हैं। भारत में रहना है तो भारत की ही बात करनी होगी।
पाकिस्तान के रास्ते तो खुले हैं, लेकिन पाकिस्तान जाएंगे तो वहाँ पता क्या होगा? बॉर्डर के ऊपर इमरान खान नियाजी खड़ा होगा छित्तर लेके। छित्तर जिनको नहीं समझ आता उनको मैं बता दूं, चप्पल, चप्पल, जुत्ती, शूज़, इनको छित्तर कहते हैं। छित्तर लेके खड़ा होगा, छित्तर मारेगा इनको, फिर ये वापस आएंगे छित्तर खा के, फिर इनको पता चलेगा यही ठीक है। वहाँ पर छित्तर ही पड़ रहे हैं और ऑलरेडी इमरान खान कटोरा लेके खड़ा है भिखारी, तो आप लोग वहाँ क्या करोगे? या तो उसके साथ आपने भी भीख या तो आपने भी उनके साथ जाके भीख मांगनी है तो जाओ।
मौका मिलना चाहिए, आपके कहने का मतलब है इनको मौका देना चाहिए।
मौका, जाएंगे तो छित्तर खा के ही आएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, अगर पाकिस्तान जाएंगे तो वहां से भी छित्तर खाकर ही आएंगे। तो उम्मीद है कि जो लोग देशद्रोह को सपोर्ट करते हैं और इस तरह की विचारधारा रखते हैं, वो जल्द से जल्द सुधर जाएंगे और देश के प्रति, जम्मू कश्मीर के प्रति, भारत के प्रति एक सच्ची निष्ठा भावना ज़रूर रखेंगे। देखते रहिए Channel 1।